गाईज अगर आप एक website को Android app में convert करना चाहते हैं तो उसके लिए पूरा tutorial में पहले ही बना चुका हूँ लगबग 10 वीडियो है उसमें आपको सभी function देखने के लिए मिल जाएगा जो एक application में होना चाहिए तो अगर app में convert करना चाहते हैं तो पूरे वीडियो को आप देख स तो चैनल को subscribe जरूर कर लिजीगा और bell icon में से all notification को on कर लिजीगा तो hello guys मैं हूँ सुर्यकंत कस्याप और आप सभी का स्वागत कतो हूँ हमारे YouTube चैनल टेक्निकल्स संद्राव में तो guys apk generate करने के लिए simple सी बात है यार android studio तो आपको open करना ही पड़ेगा तो same project मैं यहाँ पर open कर चुका हूँ और उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है build करके एक option दिखाई देता है इसमें आपको click कर लेना है build में click करने के बाद यहीं पर दो option आपको दिखाई देगा एक तो है build bundles और oblique में apk लिखा हुआ है और उसी के नीचे पे लिखा हुआ है generate signed bundles oblique apk तो यह दोनों का क्या मतलब है यहाँ पर जो build उपर में लिखा हुआ है इसका मतलब है हम लोग अपना application को test करने के लिए अपने दोस्तों के mobile में भेजना चाहते हैं अफिर अपने mobile में test करना चाहते हैं उसके लिए एक apk generate कर सकते हैं इसके द्वारा जिससे हम लोग उसको सिर्फ test कर सकते हैं ठीक है और जो यह generate sign bundle apk लिखा हुआ है इसको हम लोग अपने mobile या फिर अपने दोस्तों के mobile में send करके इसको चला नहीं सकते हैं इसको सिर्फ play store में हम लोग upload कर सकते हैं इसलिए sign bundle apk है इसको जब generate करेंगे जब हम लोग को play store में इसको upload करना रहेगा औ अब इसमें हम लोग click करेंगे build bundles अब लिक एपीक तो अभी हम लोग इस वाले option को देखते हैं उसके बाद फिर play store में डालने वाला जो sign apk है उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगा तो यहां पर build के option पर मैं mouse को ले करके आया तो यहां पर दो option आए गया build apk और build bundle तो हम ल window pop up होता है और इसी में locate option आपको दिखाई देगा मेरे में दिखाई नहीं दे रहा है यहां पर activate windows लिखा आ रहा है इस कारण से वह दब गया है तो यहीं पर locate option आपको दिखाई देगा उसमें आपको click कर लेना है locate पे click करने के बाद यहां पर एक window खूल करके हम लोग के साम mobile में send करके open कर सकते हैं यहां पर देख लिए APK file भी लिखा हुआ है और नीचे वाले को आप ignore कर सकते हैं यह आपके कोई काम नहीं आएगा बस उपर वाला APK हम लोग का file है उसको हम लोग send करके देख सकते हैं और अगर आप इन दोनों file का location जानना चाहते हैं तो उपर में देख लिए एक छोटा से arrow दिखाई दे रहा है इसमें हम लोग click करेंगे तो वहां पर हम लोग का file का location हम लोग को पता चल जाएगा तो यहां पर देख लिए यह जो दिखाई दे रहा है इसी location पर हम लोग के यह दोनों file बना हुआ है अब देखते हैं कि play store में डालने के ल यहां पर हम लोग के सामने इस तरीका का window खुल करके आएगा इसमें दो option पूछा जा रहा है एक तो है Android app bundle हम लोग generate कर सकते हैं और दूसरा है AP के file हम लोग generate कर सकते हैं और दोनों के दोनों को किसी को भी हम लोग play store में upload करने के लायक रहेगा लेकिन हम लोग अगर Android app bundle generate करत हैं तो इसमें कुछ-कुछ फायदा हम लोग को मिलता है यहां पर देख लिजे तो अगर आपको लगता है कि यह सभी आपके लिए जरूरत का है आपका काम आएगा तो आप Android app bundle के सांथ जा सकते हैं इसमें भी कोई problem नहीं है यह भी असानी से आप play store में upload कर सकते हैं मैं यह अब यहां पर Android app bundle पे ही क्लिक रहने देता हूं क्योंकि पहले से ही है और इसमें कुछ-कुछ खायदा भी मिल रहा है तो इसी को हम लोग generate करेंगे उसके बाद हम लोग को जाना है यहां पर next पे click करना है next में click करने के बाद इस तरीक एक विंडो सामने आता है तो इसमें से जो पहला सबसे option मिलता है इसको तो हम लोग को कुछ भी नहीं करना है और second number पर यहां पर लिखा हुआ है की store path तो इसमें से जो खाली दिबबा दिखाई दे रहा है इसमें हम लोग को path हम लोग का select करना है तो उसके लिए हम लोग यहां पर create new को option दिखाई दे रहा है इसमे हम लोग click करेंगे पहली बार जब हम apk generate करना चाहते हैं किसी भी project का तब यह ऐसा option दिखाई देता है की store path उसका नहीं रहता है तो उसके लिए हम लोग यहां पर create new पे click करेंगे create new पे click करते ही ऐसा window आपके सामने आ जाएगा तो इसमें से पहला option में की path करके लिखा हुआ है तो यहीं पर एक file का option दिखाई दे रहा है इसको हम लोग click करेंगे और अपना file का location chain करेंगे जहां पर हम लोग को अपना key store का path देना जहां पर हम लोग का apk bundle को save करना है और वो ऐसा होना चाहिए और कभी आपका delete नहीं होना चाहिए जैसे आप play store पे डाल रहे हैं और आ लाना आपको नहीं पड़ेगा तो इसको आपको अच्छा से देना मतलब यह folder कभी delete नहीं होना चाहिए अगर आप अपने apk में update लाना चाहते हैं अगर यह folder delete हो जाता है तो आप update नहीं ला पाएंगे फिर से नया apk आपको upload करना पड़ेगा तो देख लीजी यहां पर मै याद रहना चाहिए आपको कभी भूलना नहीं है उस password को जब भी उसका update लाएंगे तो यही password सेम आपको उस समय भी लगेगा तो इसमें password डालना है और इस वाले option में भी password आपको डालना है और नीचे में दो option और भी दिखाई दे रहा है यह दोनों में भी same password डालना है मतल अब यही पर नीचे में आप देख पा रहे होंगे certificate करके लिखा हुआ है और यह सभी boxes बना हुआ है तो इसमें सभी में फिल करना आपका जरूरी नहीं है लेकिन जो first name and last name लिखा हुआ है इसको आपको डालना पड़ेगा तो यहाँ पर click करके अपना नाम डाल सकते हैं या फिर APK का नाम डाल सकते हैं कुछ भी आप डालना चाहिए डाल सकते हैं यह जरूरी होता है और बाकी को अगर आपका कोई company है या organization है कुछ भी है तो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं नहीं तो इसको blank भी छोड़ सकते हैं बस यह उपर वाले को आपको फिल करना पड़ेगा तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिख चुका हूँ और नीचे में ok का option दिखाई देगा तो simply यहाँ पर click कर लीजिए अब देख लीजिए जो पहले वाला window थो उसमें से हम लोग keystore path हम लोग का दिखाई देने लगा है यहाँ पर जो दिये हुए थे तो यह पहले से रहेगा जब भी आप update करने के लिए आएंगे तो यह पहले से रहेगा आपको create new पे कभी click नहीं करना है अगर आप update करना चाहते हैं तो यह update करने के time का बता रहा हूँ अभी तो यह बन चुका है अभी बनाया है इसको और बाकि other time update करेंगे तो इसको ऐसे ही रहने देना है यही path र तो सेम पासवर्ड यहाँ पर दोनों जगह पर आपको फिल कर लेना है और उसके बाद मेरे में यह वाला आप्सन अभी चक है तो अगर आपके में नहीं रहता है च्यक तो इसको चेक कर लेना है और उसके बाद पिर यहाँ पर next के button पर आपको click करना है सबसे नीचे में next को बटन है उसमें next में क्लिक करने के बाद ऐसा विंडो दिखाई देगा तो इसमें से आपको release को क्लिक करना है और उसके बाद आपको नीचे में finish के option को क्लिक कर लेना है उसके बाद देख लिए जो नीचे में लोग करकर एक option दिखाई देगा उसमें आपको क्लिक कर लेना है event log पे क्लिक करते ही यहां पर हम लोग काका ही activity हो सभी होने लगते है तो यहीं पर हम लोग का Studies क करके को क्या है इसमें हम लोग कर सकते हैं और इसके बाद हम लोग को play store में upload करना है और वो सभी काम कैसे करना है उसके लिए मैं एक और वीडियो बनाऊंगा तो उसको आप check out कर सकते हैं इसमें फाइल बना हुआ है और इसका location अगर आपको जानना है तो उपर में आप location भी देख सकते हैं इसी location पे आप जा करके भी इसको access कर सकते हैं इ कैसे upload करना है और वीडियो आपको पसंद आया हुगा आपके लिए helpful होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू